मामला गाजियाबाद का है जहां CRPF के एक जवान की मौत की घटना सामने आई है सिपाही मद्ध पिदेश के निमच में तैनाथ था तीन दिन पहले ड्यूटी के दोरान ही सिपाही की लाश कमरे में लटकी हुई मिली CRPF ने इसे आत्मत्या बताते हुए शव को बीती देर राज जवान के घर भेजवा दिया है लेकिन मृतक सिपाही के परिवार ने शव लेने से इनकार कर दिया और CRPF के ट्रक को गाउं के बाहर ही रोग दिया सिपाही के परिजनों का आरोप है कि या आत्मत्या का मामला नहीं हो सकता है इस घटना की जांच होनी चाहिए और मृतक सिपाही को शहीत का दरजा दिया जाना चाहिए जिसके बाद प्रशासन और इस्थानिय विधायक उन्हें समझाने में लगे हुए है जिसके बाद पूर जा है मेरा चाहा आपसरों ने मारा है चाह आतंकवाधियों ने मारा है ने मारा मेरा अपने आत्महत्या नहीं कर सकता मुझे इंसाफ चाहिए मेरा इसी तरह चाहिए जैसे सखीड हूटी थे मेरी बात होई तो वहाँ से अधिकारी ने अपना नाम वाम कुछ नहीं बताया, जो भी कोई था, अधिकारी था क्या था, कि मैं सियो बोल रहा हूं, और पंकर ने सुसाइट कर लिया है, बस इतनी बात कह गे,